गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज हम अपना लेसन आगे बढ़ाएँगे। ये पेज नाइन्टी एट पर हम एक्सरसाइज करेंगे। इसमें लिखा हुआ है पाठ से आगे। ऊपर देखेंगे आप लोग, पाठ से आगे। ये सभी चित्र किसी एक व्यक्ति से जुड़े हुए हैं। व्यक्ति मतलब आदमी। पता करो कौन। बच्चों, एक चरखा बना हुआ है, घड़ी है, जेब घड़ी, ये बंदर हैं तीन, खड़ाऊ हैं, चश्मा है और एक लाठी है। ये सभी चित्र बच्चों, ये महात्मा गांधी जी से जुड़े हुए हैं, जिनके बारे में लेसन है, जिनके आश्रम में मीरा बहन रहती थी। तो ये उनसे जुड़े हुए हैं क्योंकि वो चरखा काटते थे और दूसरों को भी चरखा काटने के लिए प्रेरित करते थे। जेब घड़ी पहनते थे, उनके पास तीन बंदर थे, उन वो खड़ाऊ पहनते थे, चश्मा लगाते थे और हाथ में उनके लाठी रहती थी। तो ये सभी चित्र महात्मा गांधी जी से जुड़े हुए हैं। नीचे की एक्सरसाइज में लिखा है बच्चों, कौन क्या है। यहाँ कुछ चीज़ों के नाम दिए हुए हैं, उनके बारे में पूछा है कि ये क्या चीज़ें हैं। इस तरह की एक्सरसाइज आपने बहुत सारी क्लास सेकंड में भी की थी। तो पहले लिखा है बाघ, गाय, बकरी, हाथी और हिरण, ये सब जानवर हैं। नीचे लिखी चीज़ें क्या हैं, खाली जगहों में लिखो। आपको इनको खाली जगह पे ही लिखना है। पहला लिखा है अगरतला, अल्मोड़ा, रायपुर, कोची, वडोदरा। तो बच्चों ये सब शहरों के नाम हैं। ये सब शहरों के नाम हैं जो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में हैं। दूसरा है जलेबी, लड्डू, मैसूर पाक, कलाकंद, पेड़ा। तो सब बच्चे जानते हैं कि ये सब मिठाइयाँ हैं, तो ये मिठाइयों के नाम हैं। आगे है नर्मदा, कावेरी, सतलुज, ब्रह्मपुर, ब्रह्मपुत्र और यमुना। बच्चों ये सब नदियों के नाम हैं। ये सब हमारे देश की नदियाँ हैं। बरगद, नारियल, पीपल, चीड़, नीम, ये सब पेड़ों के नाम हैं। ये सब पेड़ हैं, ट्रीज़ हैं। गेहूँ, बाजरा, चावल, रागी, मक्का, ये सब बच्चों अनाजों के नाम हैं। गेहूँ पिसवाने जा रहे थे क्यों जीमल, कैसे कैसलिया में आपने पढ़ा। बाजरा भी एक तरह का अनाज है, चावल भी अनाज है, रागी रागी को मंडवा भी कहते हैं और मक्का भी एक तरह का अनाज है। तो ये सब अनाजों के नाम हैं। लास्ट है कुर्ता, साड़ी, फिरन, लहंगा और कमीज। तो ये सब कपड़े हैं। कुर्ता पहना जाता है, साड़ी लेडीज़ पहनती हैं, फिरन कश्मीर में पहनते हैं जहाँ बहुत ठंड होती है, एक लंबा कुर्ता सा होता है उसको फिरन कहते हैं।
लहंगा लेडीज़ पहनती हैं, लड़कियाँ पहनती हैं और कमीज़ तो सभी पहनते हैं, लड़कियों की भी होती है और जेंट्स की भी होती है। तो ये सब कपड़ों के नाम हैं। बच्चों, आज का आपका होमवर्क है कि इस एक्सरसाइज को आप बुक में ही भरेंगे, कॉपी में कुछ नहीं लिखना है। यहाँ पर भी ये सब किस चित्र किससे जुड़े हैं ये भी लिख लेना, गांधी जी से जुड़े हैं और ये ये चीज़ों के नाम भी क्या हैं ये आप बुक में ही भर लेंगे। Thank you बच्चों, आज के लिए इतना ही।